नमस्कार में वीदर हतेगार, MNS News Live में आप सभी दर्शुक्वा स्वागत हैं खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नगर हेडलाइन्स के ओर घबराए, बॉखलाए, लड़खडाए, रधान मंत्री अब भटकाने का काम कर रहे हैं कंगरेस कमलनात के वाइरल विडियो का दूसरा हिस्सा आया सामने मुस्लिमों से मांगे नभेट हिस्दी ओर राजगर में करमचारियो का गुपत मतदा नहीं रहा चुनाव आयो पहुचा मामला मदेप प्रदेश विधान सभाचुनाओ की दोरान अपनी सभावों में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा कॉंगरेस निताओं को दोगला कहे जाने के सवाल पर कॉंगरेस ने जवाब दिया है उन्होंने कहा कि उन्ही को मुबारक जो जैसा होता है वैसे शब्दे इस्तिमाल करता है रंदीप सिहां सुरुजे वाला का कहना है कि घबराय, बोखलाय, लड़कडाय, प्रधान मंत्री अब भटकाने का काम कर रहे है मुस्लिम समाच से धर्म के आधार पर ओट मांगने वाले कथित वीडियो का एक और हिस्सा सामने आया इस वीडियो में दिख रहा है कि कमलनाथ धर्म के आधार पर मुस्लिम ओट को कॉंगरेस से जोडने की कोशिश कर रहे है वीडियो में कमलनाज लोगों को मुस्लिम ओटो का गणित समझाते दिख रहे हैं मुस्लमान समाथ कि अगर 90 प्रतिशत बोट नहीं पड़े तो हमें बहुत बढ़ान भुसान हो सकते हैं आप तो 80 की बात कर रहे हैं और हमारे सामने आखने हैं ये आज सब आखने हैं कि आप जानते हैं कि आपके आँख कौन से मौल्ले में अगर तुम्हारी नगल स्पानिकाच्षेतर में दोधारत के रूप में तुम जानते हो काम-अज़तमान भूट है वहाँ उस भूट में इत्के प्रतिशक मद्दान हुआ है अगर वहाँ मद्दान हुआ है साल परसंट तो कोई कारण हो कोई बड़ा कारण हो रहे हैं आज इनके RSS मोटर क्या कर रहा है, RSS के जो कारे करता हूं क्या कर रहे हैं? आप मुझे चान कारी, RSS के जो लोग इनने लोग खिलाए हुएं, मैं तो छिवड़ा की बात करूँ, मुझे तो लोग आके बता देते, अगर हिंदू को वोट देनी है, तो हिंदू शेर, मोधी को वोट दो, अगर मुसल्मान को वोट देनी है, को हमें इसको वोट दो, केवल दो लाइन, और कोई पाठ बढ़ाने में जाते हैं, ये इनकी रण नीती है, और इसमें आप सबको बड़ा सदर करना पड़ेगा, आपको वोट जाने की कोशिश करेंगे, हम निपट लेंगे इनसे बाद में, पर मदान के दिल तक आपको सब कुछ सेहा पड़ेगा, मदान करवा जाता है, और इस जो सूची थी जिसकी गोपनिता बरकरार रखनी थी, उस सूची को जहां ये पोस्टल बैलेट हो रहा था, उसके द्वार पे लगवा दिये गया था, और वही जो कोड नमबर द्वार पे लगा हो था, वही पोस्टल बैलेट के रिफाफे में लगा हो था, इस विशह पर हमने निर्वाचन आयोग को शिकायत करी, और अभी मेरे पास मेल आया है, कि निर्वाचन आयोग ने राजगार कलेक्टर से तलब करी, ये रिपोर्ट की पोस्टल बैलेट की जो कोपने इता बंग वही है, वह कैसे और उस पुरे विशह पे जानकारी, हम राजगार कलेक्टर को हटाने के मांग करते हैं, करते हैं, वह कैसे हुआ से तलब कलेक्टर से तलब काना आयोगार करते हैं, पुरे वह पे जो हम बंग करते हैं,